देखिए ये टेंसेस का लास्ट वीडियो है, हालांकि लास्ट में नहीं बोलूँगा क्योंकि टेंस कभी फिनिश नहीं हो सकता है और मुझे जो भी नए नए भी कॉन्सेप्ट मिलेंगे मैं स्टडी कर रहा हूँ, उन सभी चीज़ों के ऊपर जो भी पेपर में क्वेश्चन आए हुए मैं उन पर स्टडी कर रहा हूँ, उन चीज़ों के बारे में और डिटेल में बताऊँगा। ये टेंस की वीडियो जो है वो बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है और मैं इस बात की गारंटी ले सकता हूँ कि आपकी सोच ना बदल जाए तो आप कह देना कि सर, तो आप कह देना कि सर ये तो बात पता थी या फिर ये तो नॉर्मल है। अगर आपको मालूम नहीं थी तो कमेंट ज़रूर करना और ये वीडियो उन सभी लोगों पास पहुंचाना जो टेंस को जानते तो हैं बट उन्होंने उस चीज़ को कभी ऐसा सोचा नहीं। अब आज मैं जो बताने वाला हूँ वो बताने वाला हूँ पास्ट के इंडेफिनिट, जो कि पास्ट के बारे में बताता है, Present Perfect जो आपको लगता है कि ये पास्ट के बारे में बताता है, लेकिन जिन लोगों ने मेरी वीडियो टेंस की सारी देखी उन्हें पता है कि ये पास्ट का, ये प्रेजेंट का टाइम नहीं बताता, ये पास्ट का होता है। Past Perfect भी पास्ट के बारे में बताता है और नई चीज़ तो ये सोचने वाली है कि Future Perfect भी पास्ट के बारे में बताता है, वो फ्यूचर के बारे में नहीं बताता है। अब यहाँ पे कितना बड़ा कन्फ्यूज़न है वो मैं दूर करने की कोशिश करूँगा और उम्मीद है दूर भी हो जाएगा। सुनना ध्यान से, स्किप मत करना, एक एक शब्दों को सुनना, आपको सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी कि ये सारे सारे जो चारों टेंस हैं वो हकीकत में पास्ट के बारे में बताते हैं और ये अपना टेंस मतलब Future Perfect फ्यूचर में कब होता है उसका रीज़न और बताऊंगा। देखिए अगर मैं एग्जांपल बोलूँ सी वेंट टू कॉलेज, अब ध्यान से मेरी बात सुनते जाना क्योंकि मैं टाइमलाइन से समझाऊंगा तो आपको एक ही बातें क्लियर हो जाएंगी। अगर मैं सुबह आठ बजे बोलता हूँ, सुबह आठ बजे बोलता हूँ तो सुबह आठ बजे का मेरे टाइम ये प्रेजेंट का है और आगे का चलूँगा मैं तो मेरा हो जाएगा फ्यूचर का टाइम। सपोज ये नौ बजे मेरे लिए फ्यूचर का टाइम हो जाएगा, नौ ए एम मेरे लिए फ्यूचर का है। और अगर मैं आठ बजे की बात बोल रहा हूँ तो आठ बजे मेरा प्रेजेंट टाइम है। और आठ बजे के पहले अगर चलेंगे तो सात बजे, छः बजे, पाँच बजे, चार बजे, ये सारे सारे जो टाइम हैं फ़िलहाल, ये सारे के सारे टाइम जो है मेरे लिए पास्ट के हैं, क्योंकि प्रेजेंट के पीछे अब जब हम जाते हैं तो हम लोगों को मिलता है पास्ट का टाइम। ये तो क्लियर हो गया। अब अगर आठ बजे में बोलो कि वो स्कूल चली गई, तो इसका मतलब ये या तो वो सात बजे गई है, या फिर वो साढ़े सात बजे गई है, या फिर वो पौने आठ बजे गई है। ओवरऑल वो आठ बजे तो नहीं गई है, आठ बजे से पहले गई है। इसका मतलब ये टाइम तो मेरा पास्ट का है, सेंटेंस में कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन खेल तो अब शुरू होगा। एक और देखो, अगर मैं कहूँ कि she had gone to college, अब कुछ लोग कहेंगे सर पहले वाले का मतलब है कि वो स्कूल चली गई और इसका मतलब वो चली गई थी, तो अब थी था थी कुछ भी जोड़ो डजेंट मैटर, लेकिन मुझे ये बताओ कि वो कॉलेज पहले वाले में कब गई है? तो आप कहोगे सर ये वाले में सेंटेंस में के हिसाब से तो पास्ट में गई है, तो ये क्या फ्यूचर में गई है? नहीं। आप कहोगे सर ये भी पास्ट में गई है, तो चलो मैं इसको भी पास्ट दे देता हूँ। अब जरा ये बताओ कि सी वेंट टू कॉलेज में बोलूँ या she had gone to college बोलूँ, इन दोनों डिफरेंस क्या है? कुछ लोग ये बता रहे हैं कि सर हैड वाले में कम ज़्यादा पुराना होता है और सेकंड फॉर्म वाले में कम नया नया होता है। तो देखो नया नया अगर मैं बात करूँ तो उसका मतलब ये है कि वो रिसेंटली हुआ है। अगर रिसेंटली हुआ है तो रिसेंटली के हम लोग Present Perfect का यूज़ करते हैं, फिर तो Past Perfect का यूज़ क्यों करेंगे? अगर अभी कहते सर कि काम बहुत ज़्यादा पुराना होता है, एक काम से और ज़्यादा कोई काम पुराना होता है, जैसे मैंने वीडियो में बताया था, तो पास्ट के परफेक्ट में जाता है। तो अगर मैं कहूँ कि she had gone to college, वो स्कूल जा चुकी थी, किस काम से पहले वो गई थी, तो यहाँ तो मैंने कोई डिस्कस ही नहीं किया है, तो मैं ये कैसे बता सकता हूँ या आप कैसे कह सकते हो कि ये काम ज़्यादा पुराना है स्कूल जाने का किसी दूसरे काम से, मैं तो उसके बारे में बात ही नहीं की दूसरे काम के बारे में। तो यहाँ से कन्फ्यूज़न शुरू होता है कि ये भी पास्ट में है और ये भी पास्ट में, तो सही कौन सा अब गलत कौन सा है। अभी अगर सही है तो कैसे और गलत है तो फिर क्यों है, क्योंकि यहाँ पे तो दूसरा इवेंट ही नहीं रखा हुआ है जिससे मैं कंपैरिजन करूँ कि भाई ये काम तब हुआ था, उसके बाद हुआ था, उसके पहले हुआ था। कन्फ्यूज़न। और देखें she has gone to college, इस सेंटेंस का मतलब आप लोग बताना चाहते हो कि वो स्कूल जा चुकी है या वो स्कूल गई है, लेकिन हैज़ यानी कि Present Perfect बताते काम बिल्कुल ही रिसेंटली हुआ, बिल्कुल हाल ही में। हाल ही का मतलब आठ बजे के कुछ मिनट पहले ही ये काम हुआ है। लेकिन अगर आप ध्यान दो आठ बजे के पहले ही तो हुआ है ना, आठ बजे तो हुआ नहीं। आठ बजे अगर मैं बोल रहा हूँ कि she has gone to college, इसका मतलब ये क्लियर कि वो आठ बजे काम नहीं, उसका ठीक पहले हुआ, एक दो मिनट भले ही पहले हुआ, लेकिन एक दो मिनट पहले हुआ है। पहले का मतलब, पहले का मतलब मेरा ये हो जाएगा पास्ट का टाइम, तो इसका मतलब पास्ट का टाइम ये भी है और पास्ट का टाइम मेरा ये भी है, यानी कि पास्ट के तो ये तीनों के तीनों टेंस सेंटेंस जा रहे हैं मेरे। अब तो और ज़्यादा कन्फ्यूजन शुरू हो रहा है। इसने थोड़ा सा ये बता दिया कि ये रिसेंटली हुआ है, लेकिन ये तो अभी भी कंफ्यूज कर रहे हैं कि कौन ज़्यादा पुराना है कौन ज़्यादा नया है। खैर, she will have gone to college, अब ध्यान से सुनना, नहीं तो आप इतने कंफ्यूज हो जाओगे, आप ये कहो कि वीडियो बंद कर दो। ध्यान से सुनना, she will have gone to college, सपोज कीजिए कि आपको मैंने फ़ोन किया, मैं बाहर हूँ और आप जो है वो आप पार्क में हो, आप सुबह के आठ बजे पार्क में हो और उस बच्ची के जाने का टाइम सुबह के आठ बजे का है और आप घर से पाँच बजे से निकले हो। फिर से सुनना, आप घर से पाँच बजे से निकले हो और आप पार्क में आठ बजे हो और मैंने आपको फ़ोन किया कि वो चली गई स्कूल क्या, तो भाई आप क्या बोलोगे कि वो स्कूल जा चुकी है। आप ये बात तब बोलोगे जब आपके आंखों के सामने कोई घटना हुई हो या आपको हंड्रेड परसेंट कन्फर्म हो, तभी तब बोलोगे वो स्कूल जा चुकी है। आप क्या बोलो, वो स्कूल चली गई होगी, वो स्कूल चली गई होगी। अब आप हिंदी में क्या बोल रहे हो, गा गी गे, वो स्कूल चली गई होगी। कब गई होगी, कब गई होगी, इस टाइम को ज़रा बताओ मुझे। अगर आठ बजे मैं आपको फ़ोन कर रहा हूँ और आप पार्क में बैठे हो, आप घर पर नहीं हो, उस लड़की का टाइम जो स्कूल जाना है वो सात बजे का है और आठ बजे मैं फ़ोन करके आपसे पूछा कि वो स्कूल चली गई क्या, तो आप कहोगे कि हाँ वो स्कूल चली गई है या चली गई, चली गई, वो चली गई होगी, ये बोलोगे, चली गई है नहीं, वो स्कूल चली गई होगी, तो चली गई होगी। आप भले ही इस शब्द को फ्यूचर में देख रहे हो, लेकिन आप बात कब की बोल रहे हो, आप सात बजे बात बोल रहे हो कि सात बजे वो चली गई होगी। इसका मतलब आप जो फ्यूचर की बात सेंस में ले जा रहे हो वो चली गई होगी, वो फ्यूचर में कहाँ बोल रहे हो, आगे आने वाले सात बजे नहीं, पीछे निकल गए सात बजे, आप उसके बारे में बात कर रहे हो। लेकिन उस सेंटेंस को बोलने के लिए आप उस सेंटेंस में गी शब्द यानी गा गी शब्द जोड़ रहे हो। क्यों, क्यों जोड़ा है, उसका रीज़न ये है कि ये Future Perfect सेंटेंस जो है इसमें कोई टाइम तो है नहीं फिलहाल फ्यूचर का, तो यहाँ पे आप क्या कर रहे हो, आप पास्ट के बारे में बता रहे हो लेकिन आपको कंफर्म नहीं, इसलिए आप इसमें एक शब्द डाल रहे हो अनुमान। Future Perfect टेंस का यूज़ बिना समय के हम तब करते हैं जब कोई घटना पास्ट में हुई हो और उसमें हम लोग अनुमान डाल दें कि हमें कंफर्म नहीं है, तो हम गागी का यूज़ करते हैं। एक और एग्जांपल में समझा दे तो आपको बिल्कुल ये क्लियर हो जाएगा। सपोज कीजिए आप सुबह उठे और आपने घर का बाहर का बल्ब देखा फूटा हुआ था, तो आप हिंदी में ये बोलोगे या सोचोगे कि ज़रूरी ये बल्ब ये राम ने तोड़ा होगा, ये बल्ब राम ने तोड़ा होगा। आप सुनना मेरी बात, आप सुबह सपोज कीजिए आठ बजे उठे और आठ बजे आपने बल्ब देखा और हिंदी में बोला राम ने ही तोड़ा होगा। फिर से क्या बोला, तोड़ा होगा। कब तोड़ा होगा, आने वाले सुबह के पहले ही टूट चुका इस सुबह के, तो आपको ये काम टूटने का तो पहले ही हो गया था, लेकिन मैं आठ बजे उठ करके अनुमान लगा रहा हूँ, अनुमान लगा रहा हूँ ये जो घटना पास्ट में हुई है कि राम ने ही तोड़ा होगा। भले ही आप यहाँ पे गागी गे बोल रहे हो, लेकिन ये काम फ्यूचर का नहीं है, ये तो पास्ट की घटना है। पास्ट की घटना और कंफर्म ना होने की वजह से आप अनुमान लगा रहे हो। तो Future Perfect टेंस भी जो है वो पास्ट के बारे में ही बताता है। समझ लीजिए इस बात को, तब तक जब तक कि मैं इसमें कोई ऐसा शब्द ना डाल दूं जो फ्यूचर के बारे में रियल में बताए। क्लियर? मैं तो ये कहा नहीं कि कल शाम तक वो तोड़ चुका होगा बल्ब, ऐसा तो है नहीं। तो ये भी Future Perfect भी हमें बता रहा है किसके बारे में, पास्ट के बारे में। तो हमें एक बात ही क्लियर हो गई कि चारों के चारों जो टेंस हैं वो पास्ट के बारे में बताते हैं और इनमें कुछ कंडीशंस अप्लाई होती हैं जिनके बाद ये रियल में उसी टेंस में काम करते हैं जिस टेंस के लिए बने हुए हैं। वो अभी डिस्कस करेंगे। दो सेंटेंस और देख लो दिमाग घुमाने के लिए। He is in the room. Suppose कीजिए आपने मुझे फ़ोन किया, आपने पूछा वो कहाँ पर है, तो मैंने कहा वो कमरे में है। इस सेंटेंस का मतलब ये है कि मैं बात कर रहा हूँ प्रेजेंट की, मैं बात कर रहा हूँ प्रेजेंट टाइम की। सपोज किया आपने मुझे आठ बजे कॉल किया और आपने कहा कि वो कहाँ पर है, मैंने कहा वो रूम में है। इसका मतलब मुझे प्रेजेंट में ये बात कंफर्म है कि वो रूम के अंदर ही है, तभी ने बोला he is in the room, वो रूम के अंदर है, ये बात मुझे कंफर्म है। ओके, अगर मैं आठ बजे पार्क में बैठा हूँ और आपने मुझे फ़ोन किया कि वो कहाँ पर है, मैंने कहा वो रूम में होगा, वो रूम पर होगा। ध्यान से सुनना, आपने क्या बोला, वो रूम पर होगा। अभी अभी इस समय होगा कि आने वाले समय में होगा? तो आपको अभी के बारे में बता रहा हूँ कि वह रूम पर होगा। अब गा आपने क्यों बोला? क्योंकि आप गा से लगा रहे हो अनुमान। क्या लगा रहे हो? अनुमान, क्योंकि आपको कंफर्म नहीं है वो चीज़। तो फ्यूचर टेंस भी हमें जो है वो प्रेजेंट के बारे में ही बताता है और Future Perfect जो है वो हमें पास्ट के बारे में बताता है, लेकिन कंफर्म ना होने की वजह से हम लोग उसमें गागी गे जोड़ देते हैं। पास्ट भी होता है, प्रेजेंट भी होता है और फ्यूचर होगा कब बताएंगे आगे। तो I think आपको सारा कॉन्सेप्ट समझ में आ चुका होगा कि इतने सारे इसमें झंझट हैं, इतने सारे इसमें लॉजिक हैं कि जिनकी वजह से हम हमेशा उलझे रहते हैं। और समस्या सबसे बड़ी ये है कि बुक्स हमें कुछ नहीं बताती हैं। खैर बुक्स से हमें कोई दिक्कत नहीं, बुक्स होती हैं पढ़ने के लिए हैं। अब डिस्कस करते हैं इन सारी चीज़ों को कि रियल में इनका सही सेंटेंस कैसे बनेगा। हालांकि सेंटेंस तो लगभग सभी सही हैं, लेकिन अब वो सही कैसे होगा। अगर मैं शी वेंट टू कॉलेज, तो सेंटेंस मेरा सही है कि इसमें कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन she had gone to college, ये यहाँ पे कंडीशन अप्लाई होती है कि ये काम बहुत ज़्यादा पुराना है, लेकिन किसी चीज़ से तुलना करने के बाद ही तो ज़्यादा पुराना ज़्यादा नया होगा ना। मैं कहूँ ये पेन ज़्यादा पुराना है, इसका मतलब मैंने किसी पेन से तुलना इसकी की तभी तो ज़्यादा पुराना हुआ, नहीं तो मैं डायरेक्ट बोल दूंगा ना ये तो पुराना पेन है, मैंने तुलना नहीं की है, ये पुराना पेन है, ये तुलना नहीं की है, ये तो ज़्यादा पुराना पेन है। अगर मैं इससे बोलूँ इसका मतलब मैंने किसी से तुलना की है किसी दूसरी चीज़ से, इसका मतलब यहाँ पे मुझे कुछ ना कुछ ऐसा लिखना पड़ेगा जो ये बताइए ये काम पहले हुआ था ज़्यादा। तो यहाँ पे दो कंडीशन अप्लाई होती हैं, या तो आप यहाँ पर आफ्टर वाला सेंटेंस जोड़ दो, She went, she had gone to college after I came, मेरे आने के बाद वो कॉलेज चली गई। तो एक आना हुआ, एक उसका जाना हुआ, दोनों ही दोनों पास्ट में इवेंट हैं, लेकिन गई पहले और मैं आया बाद में। एक तरीका। दूसरा तरीका हम लोग सीखा था, अगर इसमें पास्ट का टाइम डाल दी जाए तो मैं बताया था कि बाई जो है वो परफेक्ट टेंस को फॉलो करता है। तो बाई अगर मैं कह दूँ लास्ट संडे, यानी पिछले रविवार तक ये काम समाप्त हो चुका था, तो ये काम समाप्त हो चुका था, बिल्कुल कंप्लीट हो चुका था, इसलिए तो मेरा आया परफेक्ट, और ये टाइम ने बता दिया कि ये परफेक्ट में ही जाएगा। क्लियर। अब यहाँ पे she has gone to college, इस सेंटेंस में कोई प्रॉब्लम नहीं है, बस अंतर ये है कि देखने में भले ये प्रेजेंट हो लेकिन रिसेंट पास्ट के बारे में बताता है। सेंटेंस में कोई प्रॉब्लम नहीं है, बिल्कुल सेंटेंस मेरा सही है। अब she will have gone to college, अब ये तो सेंस दे रहा पास्ट में, लेकिन अगर मैं इसमें फ्यूचर का टाइम डाल दूं तो मेरा ये बन जाएगा फ्यूचर में। अगर मैं कहूँ बाई टुमारो, तो इसका मतलब क्या हुआ, टुमारो तो अभी आया नहीं, टुमारो तो आने वाला कल है, फ्यूचर का टाइम है, तो वो कल तक जा चुकी होगी। अब ये सेंटेंस मेरा गया है फ्यूचर में, और गागी की ये बता रहा है कि कंफर्म नहीं है, अनुमान लगाया जा रहा है कि वो कल तक जा चुकी होगी, क्योंकि फ्यूचर तो किसी ने देखा ही नहीं है। ओके, अब he is in the room, वह रूम में है, ये कंफर्म है। He will be in the room, room में होगा अभी प्रेजेंट में, लेकिन कंफर्म नहीं है। अगर मैं कहूँ कि इन द इवनिंग, अगर मैं मॉर्निंग बोलूँ कि वह शाम को रूम में होगा, तो इसका मतलब ये है कि शाम तो अभी आई नहीं मॉर्निंग के अकॉर्डिंग, तो ये मेरा सेंटेंस जाएगा फ्यूचर में। तो यहाँ पे टाइम डालने पर हमें ये पता चलता है कि ये सारे सारे सेंटेंस फिर अपने टेंस में जाकर काम करते हैं जहाँ पे इनकी ज़रूरत है। अगर इनमें टाइम ना डाला जाए तो बड़ा कन्फ्यूज़न करते हैं, बड़ा ही समस्या पैदा करते हैं, और इसीलिए हमारे एग्जाम में सेंटेंस गलत चले जाते हैं। आई थिंक आपको टेंस के पूरा कॉन्सेप्ट क्लियर हो चुका होगा। बाकी जो भी कुछ बचा हुआ है वो फ्यूचर में आपको वीडियोस दे दूंगा। अब नेक्स्ट सीरीज अपनी जो स्टार्ट होगी वो टेंस से रिलेटेड ही होगी, मतलब टेंस बेस्ड जो भी टॉपिक होगा वो स्टार्ट होगा। तो मिलते हैं एक नए टॉपिक के अंदर। उम्मीद आपको हर चीज़ समझ में आई होगी। मेरा रेमुनेशन यही है कि आप लोगों तक इसको वीडियो को शेयर कीजिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग उसको स्टडी कर सकें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।